केंद्रीय कैबिनेट ने देश और विदेश में आतंकी मामलों की जांच में नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी को और साथ ही मजबूत बनाने के लिए दो कानूनों को संशोधित करने के प्रस्ताव को आखिरकार मंजूरी दे ही दी। कैबिनेट ने गैर कानूनी गतिविधि कानून में संशोधन को मंजूरी दे दी, जिससे आतंकवाद से जुड़े लोगों को आतंकी घोषित किया जा सकेगा। वहीं बता दूं कि NIA कानून में संशोधन के प्रस्ताव को भी मंजूरी मिल चुकी है, ताकि एजेंसी को और भी सशक्त बनाया जा सके और भी मजबूत बनाया जा सके। इस संशोधन के बाद एजेंसी भारत के बाहर भी भारतीय नागरिकों या उनके हितों को नुकसान पहुंचाने की स्थिति में मामला दर्ज कर जांच कर सकती है। संशोधन विधेयक आने के बाद उन मामलों का दायरा भी बढ़ जाएगा जिनकी एजेंसी जांच कर सकती है। NIA एक्ट में कई नए अपराधों को भी जोड़ा जा रहा है। इनमें सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम दो हज़ार की धारा छियासठ एफ के तहत दर्ज किए जाने वाले साइबर टेररिज्म के साथ साथ धारा तीन सौ सत्तर और धारा तीन सौ इकहत्तर के तहत आने वाले मानव तस्करी से संबंधित I P C अपराध भी शामिल होंगे।